हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल Technical Pravachan में। दोस्तों यहाँ पे आज हम लोग, जैसा कि आप लोगों को यहाँ टॉपिक दिख रहा है कि हम लोग टू स्ट्रोक जो है कि डीजल इंजन के बारे में और पेट्रोल इंजन के बारे में विस्तृत रूप से चर्चा करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, BRO driver engine static का एग्ज़ाम लगा हुआ है और जस्ट वो कल ही है, यानी आज तीन दिसंबर हो चुका है, तो चार दिसंबर को है। तो उनके लिए दोस्तों बहुत ही ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियोज़ होने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों ट्रेवल वगैरह में अगर आप लोग होंगे, जो भी मेरे वीडियो को वॉच कर रहे होंगे, वो उनके लिए जो है कि ये काफ़ी जो है कि हेल्पफुल जो है कि वीडियोज़ होने वाला है, क्योंकि उनका एक तरह से रिवीजन हो जाएगा। क्योंकि फ्रेंड्स ट्रेवल वगैरह में बुक्स वगैरह ओपन करने का जो है कि हो सकता है भीड़ वगैरह की वजह से, रश होने की वजह से टाइम ना मिल पाए। ठीक है, बाकी फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि एमपी में ITI ट्रेनिंग ऑफिसर यानी एमपीटीओ की भर्ती आ चुकी है और वो फ्रेंड्स सोलह दिसंबर से उसका एग्ज़ाम होने वाला है। तो friends MP ITI training officer में मैकेनिक डीजल के जो पोस्टें हैं, चालीस पोस्टें आई हुई हैं डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के लिए, बाकी कुछ पोस्टें जो है कि संविदा बेसिस पे भी हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स उनके लिए और ऑटोमोबाइल्स जो कैंडिडेट हैं MP ITI training officer में, उनके लिए भी ये मोस्ट यूजफुल वीडियो है। ठीक है, तो प्लीज़ वो भी देखते रहेंगे। और मैं फ्रेंड्स बात बता दूँ कि ITI ट्रेनिंग ऑफिसर का जल्द ही उनको जो है कि पूरा जो है कि पूरे तरह के जो है कि क्वेश्चन पीडीएफ मिलने वाले हैं, जो कि एग्जाम में आने की पॉसिबिलिटी है। और प्रीवियस ईयर का जो है दोस्तों ITI ट्रेनिंग ऑफिसर का मैं बहुत ही जल्द जो है कि अपलोड करके दे देने वाला हूँ वीडियो कि कौन-कौन से क्वेश्चन आए थे, उसी से रिलेटेड, उसी पर आधारित जो है कि वैसे मॉडरेट और टफ क्वेश्चन जो है प्रिपेयर करूँगा मैं। ठीक है, और जल्द ही आप लोगों को अवेलेबल करा दूँगा। तो फ्रेंड्स चलते हैं हम लोग, बाकी बात करते रहेंगे, वीडियो चलने दीजिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखेंगे पहला क्वेश्चन है two stroke internal combustion engine IC engine में दूसरा निचला स्ट्रोक क्या होता है दोस्तों। तो पहला सक्शन कंप्रेशन होता है दूसरा, दूसरा जो दोस्तों, और दूसरा हमारा पावर एग्जॉस्ट होता है। ठीक है, तो देख सकते हैं आप लोग। बाकी हम लोग आगे बढ़ेंगे, थोड़ा तेज़ी से आगे बढ़ेंगे दोस्तों, क्योंकि काफ़ी सारे वीडियोज़ अपलोड करने होते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों टू स्ट्रोक इंजन में जब पिस्टन बीडीसी से टीडीसी तक चलता है तो क्या होता है। तो दोस्तों टू स्ट्रोक की बात हो रही है यहाँ पे। फोर स्ट्रोक मैंने आपको पिछले वीडियोस में लाया था, उसको आप लोग अच्छे से देखेंगे। और यहाँ पे फ्रेंड्स जब पिस्टन हमारा नीचे से ऊपर तक चलता है तो यहाँ पे टू स्ट्रोक में जस्ट थोड़ा सा उल्टा प्रोसेस होता है, तो यहाँ पे सक्शन और कंप्रेशन होता है। ठीक है दोस्तों, बाकी फ्रेंड्स आगे हम लोग बढ़ेंगे और यहाँ पे आप लोगों को पहले डिटेल्स में दिखा देता हूँ मैं कि टू स्ट्रोक इंजन में एक साइकिल में पिस्टन के दो स्ट्रोक पूर्ण होते हैं। ठीक है, और यहाँ पे दोस्तों जो है कि पिस्टन बीडीसी से टीडीसी तक चलता है तो सक्शन कंप्रेशन होता है, और जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी की तरफ आता है तो एक्सपेंशन और एग्जॉस्ट हो जाता है। ठीक है, ये ध्यान रखने वाली बातें हैं। बाकी फ्रेंड्स हम लोग आगे बढ़ते हैं।
Two Stroke Engine की अपेक्षा फोर स्ट्रोक इंजन का मूल्य अधिक है, क्यों? तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों फोर स्ट्रोक इंजन की तुलना में Two Stroke Engine छोटा होता है, ठीक है। तो जाहिर सी बात है सारी कि Two Stroke Engine जो है कि थोड़ा सा सस्ता होगा, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स हम लोग आगे देखेंगे Two Stroke Engine के प्रथम स्ट्रोक में क्या होते हैं दोस्तों, तो सक्शन तथा कंप्रेशन होता है, दूसरे में पावर तथा एग्जॉस्ट होता है। बाकी फ्रेंड्स Two Stroke Engine होते हैं कैसे, तो मैक्सिमम एयर कोल्ड इंजन होते हैं दोस्तों, जो कि टू व्हीलर में यूज होते हैं। बाकी फ्रेंड्स यहाँ पे हम देखेंगे Two Stroke Engine में पोर्ट का प्रयोग किया जाता है किसके लिए, तो दोस्तों Two Stroke Engine में जो पोर्टें होती हैं वो ताज़े ईंधन को आने व जली गैसों को बाहर निकालने के लिए यहाँ पे प्रयोग की जाती हैं, ठीक है, जो कि सिलेंडर वाल्व पे पोर्ट लगे होते हैं, इसमें वाल्व का यूज़ नहीं होता है दोस्तों। बाकी फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग देखेंगे Two Stroke Engine की एक साइकिल में क्रैंक शाफ्ट के कितने चक्कर होते हैं, तो दोस्तों Two Stroke Engine में crank shaft sorry two stroke engine में एक साइकिल में दोस्तों क्रैंक शाफ्ट के एक चक्कर होते हैं, और फोर स्ट्रोक इंजन में जो है कि क्रैंक इंजन की एक साइकिल यानी कि एक पावर स्ट्रोक मिलने तक का जो क्रम होता है उसमें दोस्तों जो है क्रैंक शाफ्ट के दो चक्कर होते हैं, ठीक है। तो ध्यान देने वाली बातें हैं। बाकी आगे बढ़ेंगे हम लोग, यहाँ पे देखेंगे अपोज पिस्टन के Two Stroke Engine में क्रैंक शाफ्ट कौन सी प्रयुक्त होती है, तो दोस्तों अपोज टाइप पिस्टन में जो है कि Two Stroke Engine में दो क्रैंक शाफ्टों का यूज होता है, ठीक है। बाकी आगे देखेंगे हम लोग यहाँ पे Two Stroke Engine एक साइकिल में फोर स्ट्रोक की अपेक्षा दोलन होता है कैसा, तो दोस्तों जो है कि यहाँ पे कम दोलन होता है, ठीक है, क्योंकि दोस्तों इंजन की अपेक्षा तो यहाँ पे हम जानते हैं कि क्रैंक शाफ्ट दो बार घूमती है तो एक पावर स्ट्रोक मिलता है, तो यहाँ पे जब क्रैंक शाफ्ट के एक ही बार घूमने में एक पावर स्ट्रोक मिल जा रहा है तो जाहिर सी बात है कि जो है कि उसकी दोलन कम होगी Two Stroke Engine की। बाकी फ्रेंड्स यहाँ पे आगे देखेंगे एक Two Stroke Engine में पोर्ट्स होते हैं, सिलेंडर की दीवारों पे लगे होते हैं, ठीक है। बाकी आगे हम लोग देखते हैं तो दोस्तों देखते हैं Two Stroke Engine मिश्रण चलाने के लिए क्या प्रयोग होता है, तो दोस्तों इनलेट प्रयोग होता है, ठीक है। बाकी आगे हम लोग देखते हैं एक यहाँ पे देखेंगे हम लोग एक, एक मिनट दोस्तों, तो यहाँ पे देखेंगे हम लोग एक Two Stroke Cycle Engine में एक पावर स्ट्रोक उत्पन्न करता हो तो वो दोस्तों क्या है, टू स्ट्रोक में क्रैंक शाफ्ट के प्रत्येक चक्कर में पावर मिल जाता है, ठीक है। बाकी हम लोग यहाँ पे देख लेंगे Two Stroke Engine में ताज़ा मिश्रण कहाँ से आता है दोस्तों, तो क्रैंक केस से आता है, ठीक है। और जली हुई गैसों को तेज़ी से बाहर निकालना क्या कहलाता है दोस्तों, स्क्वेंजिंग कहलाता है। Two Stroke Engine में स्पार्क होने के समय पिस्टन के नीचे क्या होता है, तो दोस्तों जैसे ही Two Stroke Engine में स्पार्क होता है तो इनलेट पोर्ट में से नई गैस अंदर की ओर आ जाती है, ठीक है। बाकी ये रहा क्वेश्चन सीरीज दोस्तों टू स्ट्रोक से रिलेटेड। मैं आशा करता हूँ आप लोगों को बहुत ही पसंद आया होगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.